speaker desktop जो official work के लिए आता है official काम के लिए ये देखिए ये है CPU front में आप देखेंगे तो 4 USB ports एक headphone in और power button और साथ में optical drive है optical disk drive पीछे अगर हम देखें तो इसमें काफी कुछ मिलता है जैसे की mic in port, mic in port, speaker port, HDMI port, VGA port, 4 USB ports और LAN port इसके अलावा नीचे हमें मिलता है power connector, compact सा है ये देखने में काफी अच्छा लगता है, screen भी काफी अच्छी है इसकी monitor जो है काफी अच्छा है, साथ में आपको मिलता है HP का mouse और इसके अलावा HP का ही keyboard काफी अच्छा है इसमें मैं बताना चाहूँ आपको कि ये देखिए, Intel का Pentium processor आता है official work के लिए है, जैसा कि मैंने बताया, तो काफी सही रहता है official work के लिए जादा powerful computers नहीं चाहिए होते हैं, अगर high level काम करने हैं, फिर तो जादा powerful चीए होगा बट normal work के लिए, normal official work के लिए काफी अच्छा रहता है look wise काफी अच्छा है, look और built finishing काफी अच्छी है, इसकी quality काफी अच्छी है जादा कुछ costly नहीं आते हैं, office use के लिए, HP की branding आपको देखने के लिए मिल जाएगी monitor के उपर और नीचे extend, साथ में आप देखेंगे, तो पीछे क्या-क्या ports मिलते हैं, का HDMI port है फिर इसके अलावा VGA port है, और इसके अलावा है इसमें power connector port और पीछे safety और बाकी सारी information दी गई है, और ये barcode number है हलके full के काम ये बहुत properly करता है, official works जैसे Excel चलाना हो गया और ये keyboard देखिए, mechanical keyboard है, wireless नहीं है, wired है, और mouse भी same है, wired है optical mouse है, देखिए, quality इसकी भी ठिक ठाकी है, mouse और keyboard इतने जादा justifying नहीं है और official work के लिए ठीक ही है, दोनों ही data, data cable के थुरू connect होते है USB port से, और build quality की बात की जाए तो काफी अच्छी है, official works के लिए आजकर ये ऐसे systems काफी काम आते है, साथ में अगर बात की जाए तो आजकर Asus जैसे brands बहुत ही अच्छे mini PCs निकाल रहे हैं, जो pocket में आ जाते हैं, pocket friendly होते हैं इवन इसके अलावा ऐसे भी PCs बहुत सारे आ रहे हैं, जिनको आप mount कर सकते हैं अपने desktop की screen के पीछे, ऐसी वीडियो भी मैं और लाता रहूँगा, आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो like कीजिए, comment कीजिए, आपको कुछ इसके बारे में जानना है, तो जरूर comment box में पूछिए, share और subscribe करना ना भूले दोस्तों, हमारे चैनल के साथ बने रहें, मैं आपका अपना विशाद, बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए